आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आइए प्रश्न हल करते हैं। शिक्षा बहुत व्यापक शब्द है जिसमें सीखने योग्य उनके विषयों का समावेश है, हो सकता है पढ़ना लिखना भी उसी के अंतर्गत है। इस देश की वर्तमान शिक्षा प्रणाली अच्छी नहीं है, इस कारण यदि यदि कोई स्त्रियाँ को पढ़ना अनर्थकारी समझे तो उसे कोई स्त्रियों को पढ़ना अनर्थकारी समझे तो उसे उस प्रणाली का संशोधन करना या कराना चाहिए। खुद पढ़ने लिखने को दोष न देना चाहिए। लड़कों की ही शिक्षा प्रणाली कौन सी बड़ी अच्छी है? प्रणाली बुरी होने के कारण क्या किसी ने यह राय दी है कि सारे स्कूल और कॉलेज बंद कर दिया जाए? आप खुशी से लड़कियों और स्त्रियों की शिक्षा की प्रणाली का संशोधन कीजिए। उन्हें क्या पढ़ना है चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, किस तरह की शिक्षा देना चाहिए और कहाँ पर देना चाहिए, घर में या स्कूल में, इन सब बातों पर बहस कीजिए। जी मैं आवे सो कीजिए, पर परमेश्वर के लिए यह न कहिए कि स्वयं पढ़ने लिखने में कोई दोष है। वह अनर्थकार और अभिमान का उत्पादक है, वह गृह सुख का नाश करने वाला है। ऐसा कहना सोलहवें आने मिथ्या है। हमारा प्रश्न पूछा गया अनर्थकारी शब्द का अभि क्या अभिप्राय है? हमें मतलब इसका अभिप्राय बताना है। हमारे विकल्प दिए गए विपरीत अर्थ करने वाला, अमौद्रिक अर्थ वाला, विशिष्ट अर्थ करने वाला, अनिष्ट करने वाला। ठीक है, तो हम प्रश्न को हल करते हैं। अनर्थकारी शब्द का अर्थ, अनर्थ, यहाँ गलती से हो गया, अनर्थकारी शब्द का हमें अर्थ बताना है। अनर्थकारी, अनर्थकारी, अनर्थकारी शब्द का अर्थ, ठीक है। अनर्थकारी शब्द का क्या अर्थ होगा? अनिष्ट करने वाला, अनिष्ट, अनिष्ट करने वाला, मतलब किसी का बुरा चाहने वाला, किसी को नुकसान पहुंचाने वाला, वो अनर्थकारी होता है। तो हमारा इस प्रश्न के हिसाब से कौन सा वाला विकल्प मिल रहा है? ये चौथा वाला विकल्प जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। पहला, दूसरा और तीसरा गलत होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।